हेलो जी, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, केम छो, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं आपकी अपनी प्यारी सी ममता सचदेवा, एक बार फिर से आप सबके साथ में। आप लोगों की तरफ देख के मैं वीडियो नहीं बना सकती क्योंकि मैं ड्राइव कर रही हूँ, लेकिन साथ साथ में सोचा कि आपको दुबई हमारा जो है वो कैसा दिखता है वो थोड़ा सा हम आपको दिखाते हैं। जिस एरिया से मैं निकल रही हूँ वो एरिया मेरे घर के पास में ही है और इधर एक बड़ा प्यारा सा पार्क है और इस एरिया को बोलते हैं, ये मनकूल एरिया है। तो चलो आप अभी सड़क की तरफ कैमरा करके आपको हम दिखाते हैं कि हमारे घर के आसपास का दुबई का एरिया कैसा है। So enjoy the video. ये एरियाज हैं और ये देखो आप, यहाँ पे विलास बने हुए हैं और सामने आपको नज़र आ रहा होगा ये है यहाँ का मेट्रो स्टेशन। यहाँ के मेट्रो स्टेशन बड़े ही प्यारे बने हुए हैं। इसके पास से जहाँ से हम निकल रहे हैं इस स्टेशन का नाम है ADCB metro station. ये मेरे घर के पास पड़ता है और इसके बाजू से अब हम निकलेंगे और इसके ऑपोजिट साइड पे जो दुबई का आएगा करामा एरिया, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये अभी मैं स्टेशन के पास निकली हूँ, बहुत सारे साइकिल यहाँ पे लोग अपने पार्क कर जाते हैं। स्टेशन यहाँ के वेल मेंटेन्ड रहते हैं और इसका एग्जिट एक तो अंदर की तरफ है, एक इसका मेट्रो स्टेशन का एग्जिट बाहर सड़क की तरफ भी है। और ये ऑपोजिट साइड जो आपको मार्केट्स नज़र आ रही हैं, ये एरिया है करामा एरिया। हमने चले जाना राइट की तरफ और मेरे घर से वो सामने आपको अब नज़र आना शुरू हो जाएगा, ये है नया दुबई। तो बुर्ज खलीफा की बिल्डिंग हो गई, एतिसलात की जो पुरानी बिल्डिंग बनी हुई है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है दुबई का, वो सारी चीज़ें आपको सामने ही नज़र आ रही होंगी। और आपको साथ साथ में दुबई तो देखने को मिल ही रहा होगा। I am sure हज़ारों करोड़ों लोगों का सपना होता है दुबई आना, कि हम वहाँ आएँ, हम वहाँ घूमें, हम वहाँ देखें। तो आज मेरा दिल किया कि चलो मेरी फैमिली मेरे साथ ट्रैवल कर रही है तो उनको बोलती हूँ कि भाई पकड़ो कैमरा और बनाओ वीडियो साथ में, तो आपको साइड बाय साइड नज़र आता जाएगा हाल यहाँ का कि दुबई के रोड्स के ऊपर। अभी बजे दोपहर हुई है और रमज़ान का टाइम चल रहा है तो थोड़ा सा आज ट्रैफिक है, तो अभी के लिए वीडियो स्टॉप करती हूँ, आगे से इसको स्टार्ट करके आपको बताती हूँ। तो ये जो घर आपको नज़र आ रहे हैं ना, ये एरिया के पुराने हमारे घर के पास घर बने हुए हैं और बड़े ही खूबसूरत लगते हैं मुझे ये घर। मतलब ये ना मुझे पंजाब में जैसे कोठियाँ होती हैं ना वैसी फील देते हैं। और ये काफ़ी पुरानी कंस्ट्रक्शन है यहाँ की, लेकिन हमने जाना है सीधा, तो अब हम सीधा दिखाते हैं आपको। सीधा देखिए, सिग्नल ग्रीन है, शुक्र है ऊपर वाले का ज़्यादा रश हमें नहीं मिला है। यूजुअली मेन जो यहाँ की रोड्स हैं जैसे Sheikh Zayed road है, वहाँ पे रश तो मिलता ही मिलता है हमें, लेकिन आज रमज़ान की वजह से कह लो ज़्यादा रश हमें नहीं मिल रहा। और मेरी आज एक मीटिंग है जहाँ पे मैं जा रही हूँ। तो ये जाफलिया एरिया हमारे राइट में चल रहा है। यहाँ पे बहुत बड़ा इमिग्रेशन का और वीज़ा वगैरह लगवाने का एक ऑफिस होता था, अभी पता नहीं है या नहीं है। और हमने जाना है यहाँ से लेफ़्ट रखनी है गाड़ी। एक तो ड्राइव करते हुए ना यहाँ पे अगर एक रोड भी कोई भूल जाएगा तो मतलब वो गुम जाएगा और 15-20 मिनट का चक्कर उसको पड़ जाएगा। वो सामने एक जिसके ऊपर बिल्डिंग के ऊपर गोल आपको गेंद सी नज़र आ रही है, वो एतिसलात की बिल्डिंग बहुत फेमस है।
Dubai की। और जहां अब हम जा रहे हैं वो Sheikh Zayed road है और उसके पास में ही अभी मैं आपको जाके दिखाऊंगी, उसका नाम है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। और इसका पहले मैंने आवाज़ थोड़ी सी खोलनी है क्योंकि हमें अपनी Location भी तो चाहिए ना साथ साथ में।
Continue for 800 meters.
तो ये देखो आप, मेरे घर से मतलब 5 मिनट की दूरी पे ये सारा व्यू है। वो सामने बिल्डिंग आपको वर्ल्ड ट्रेड सेंटर नज़र आ रहा है वाइट कलर का, वो एक संजय दत्त की मूवी में भी उसकी शूटिंग हुई हुई है। और ये टनल से निकल के आप बाहर देखना, आपको Sheikh Zayed road आज नज़र आने वाली है,
In 500 meters, merge onto Sheikh Zayed Road B11.
जो मतलब यहाँ की मतलब talk of the town road है ना दुबई की, जहाँ पे हज़ारों करोड़ों लोग छोटी छोटी वीडियोस बनाते हैं, डालते हैं। तो अभी ये देखो नज़ारा, ये हमारी वो रोड अभी शुरू होने वाली है जिसको मतलब देखने के लिए दुनिया आती है। और अभी तो दिन का टाइम है गाइस, अगर ये होता ना रात का टाइम तो ये जगमगा रही होती है। और अभी देखना विद इन 2 to 3 minutes आपको एक प्यारी सी चीज़ नज़र आने वाली है यहाँ पे, ठीक है।
In 600 meters, keep left to stay on Sheikh Zayed Road B11.
अभी आपको नज़र आएगा Dubai museum, museum of Dubai जिसे बोलते हैं, तो वो बिल्डिंग हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे अभी आएगी। तो ये देखिए आप, ये है वो खूबसूरत सड़क दुबई की जो वर्ल्ड फेमस है, वर्ल्ड फेमस है। और वो लेफ्ट में आपको नज़र आ रहा है that is museum of Dubai. और देखिए म्यूजियम ऑफ दुबई कितना खूबसूरत लग रहा है यहाँ से। इसके अंदर भी मैं गई थी, मैंने वीडियो बनाई थी, डाली थी आपके लिए, I hope आपने देखी होगी।
Keep left to stay on Sheikh Zayed Road.
तो ये मतलब स्ट्रीट हमारी जगमगाती हुई स्ट्रीट है, दुबई की नंबर 1 स्ट्रीट है, इसका नाम है Sheikh Zayed road. और यस, यहाँ पे traffic भी बहुत रहता है, no doubt about it, लेकिन ऑफिस आवर्स में।
Continue on Sheikh Zayed Road for 1.5 kilometers.
अभी हम लकी हैं आज के ज़्यादा ट्रैफिक है नहीं यहाँ पे। और ये देखो, ये हम निकल गए अभी इसके पास से बिल्कुल। और अभी भी कितने टूरिस्ट ऊपर घूम रहे हैं, मतलब आप देख सकते हो बहुत सारे टूरिस्ट इसके ऊपर हैं। और साथ साथ में मेट्रो के स्टेशंस भी आपको नज़र आ रहे हैं हर जगह। ये देखिए मेट्रो के स्टेशंस भी एक से एक यहाँ पे हर जगह स्टेशंस बने हुए हैं और साफ़ सुथरे हैं। एक यहाँ बना हुआ है, एक वहाँ पे बना हुआ है। तो हर जो मॉल है यहाँ की, मेन मॉल्स जो हैं या टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं, वो मेट्रो से जुड़े हुए हैं। तो मेट्रो पे घूमना यहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ होती है। बाकी अभी मुझे तो ड्राइव और करना है 17 मिनट्स, तो मैं 17 मिनट्स लगातार तो नहीं बोल सकती क्योंकि मुझे ड्राइविंग पे भी फोकस करना है साथ साथ में।
In 600 meters, keep left to stay on Sheikh Zayed Road B11.
लेकिन चलो आगे कुछ अच्छा आता तो फिर आपको दिखाती हूँ। दुबई की ये बिल्डिंग आपको नज़र आ रही होगी, डबल टावर जो बना हुआ है इधर मेरी लेफ्ट हैंड साइड पे बना हुआ है, MR का ये टावर है और ये बहुत फेमस टावर है दुबई का। ये भी आपने बहुत सारे वीडियोस में जब भी दुबई का कोई Sheikh Zayed road दिखाता है तो वो आपने ज़रूर देखा होगा। तो ये एक चीज़ है। और अभी आगे जाएंगे थोड़ा सा, मतलब लिटरली 2 to 3 minutes के गैप में हमें नज़र आ जाएगा बुर्ज खलीफा, क्योंकि दुबई मॉल भी मेरे घर से दूर नहीं है। अरे बुर्ज खलीफा ऑलरेडी आ गया, हमने देखा ही नहीं, ये रहा पीछे बुर्ज खलीफा <laughs> मेरे लेफ्ट में है बेबी।
<laughs> ये रहा बुर्ज खलीफा, इधर इधर इधर। हाँ, तो बुर्ज खलीफा हमारे इधर लेफ्ट में है, अभी आपको नज़र आएगा। Sorry, we are driving and we are trying to show you as much as we can. अभी हम बुर्ज खलीफा हमारे पास से निकल रहा है, जो दुनिया देखने आती है, और हम इसको रोज़ देखते हैं, और बाकी बिल्डिंगें भी हम रोज़ देखते हैं दुबई की, जो एक से एक बनी हुई हैं। तो आगे चलते हैं और आपको क्या दिखा सकते हैं हम। और ये है दुबई की सिटी साइट सीइंग बस, जिसको आप बुक कर सकते हो। और अगर आपको नहीं घूमना, मतलब अपने ओन ढूंढना है डेस्टिनेशंस को एंड ऑल this, तो आप ये बस ले सकते हो। एक और बस चल रही है, इसका नाम है big bus hop on hop off.
Keep left to stay on Sheikh Zayed Road.
तो 2 टाइप्स ऑफ टूरिस्ट बसेस हैं। ये थोड़ी सी रहती महंगी हैं, लेकिन इससे ना आपकी हेडेक कम हो जाती है, क्योंकि आप ना इस पर एक बार चढ़ जाओगे तो आप मतलब आराम से पूरा दुबई घूम सकते हो।
Continue on Sheikh Zayed Road for 1 kilometer.
देखो कितने टूरिस्ट इसके ऊपर बैठे हुए हैं। सो इस बस का नाम है बिग बस टूर्स। तो ये दोनों ही ऑनलाइन आपको मिल जाएंगी। जो लोग अपने आप नई डेस्टिनेशन ढूंढना चाहते हैं तो वो इस पे भी ट्रैवल कर सकते हैं। अभी ये जो ब्रिज है इससे हमने राइट जाना है।
In 600 meters, take exit 47 toward Elevated Road, E69.
अब हम राइट का इंडिकेटर दे के चल रहे हैं। ये ब्रिज भी मेरी आंखों के सामने सामने बना है जिससे हम अभी गुजर रहे हैं। इधर एमिरेट्स का डनाटा का ऑफिस होता था, अभी भी है लेफ्ट में। एंड इसके नीचे इन्होंने एक वो निकाली है, क्या उसको बोलते हैं, पानी की कनाल निकाली है। और ये होटल मेरे लेफ्ट में जो चल रहा है we hotel, ये बहुत फेमस hotel है यहाँ का।
Take exit 47, then keep left at the fork.
और अभी हमने राइट की तरफ मुड़ना है। Let's go. Indicator देना, यहाँ रूल्स फॉलो करना मतलब बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि यहाँ पे लगते हैं तगड़े तगड़े फ़ाइन।
Keep left at the fork.
अगर कोई भी आप ड्राइविंग करते हुए गलती करते हो ना तो माफ़ी नहीं है, तो आपको फ़ाइन देना पड़ता है। यहाँ पे कैमरे हर जगह लगे हुए हैं। कैमरा भी मैं आपको कोशिश करूँगी कि दिखा पाऊँगी तो दिखाऊँगी, because हम लोग रोड के अभी राइट में चल रहे हैं।
In 600 meters, keep right at the fork. Follow signs for Al Meydan Street, Reddick.
सो मुझे ऐसा लग रहा है कि हमने राइट की तरफ जाना था और हम लोग लेफ़्ट की तरफ आ गए हैं शायद। Let's see कि इधर से ही जाना है, I am not so sure. <laughs> Baby हम गलत आ गए।
Keep southwest on Sheikh Zayed Road, E11.
<laughs> चलो कोई नहीं, सीधे से भी आ जाएगा, No issues at all, सीधे से भी आ जाएगा।
Continue on Sheikh Zayed Road for 1 kilometer.
Okay, तो ये देखो हमारा दुबई, राइट में दिखाओ भाई बिल्डिंग्स कितनी प्यारी। वो राइट में जो आपको रेस्टोरेंट्स नज़र आ रहे हैं ना, उधर राइट में बिल्कुल वो वाले सारे के सारे रात को लाइटें चल रही होती हैं, और सारे के सारे हाई प्रोफाइल यहाँ पे मतलब रेस्टोरेंट्स, डाइनिंग एरियाज़ हैं, गाड़ियों के शोरूम्स हैं। ये सारा अभी हम Sheikh Zayed road ही घूम रहे हैं गाइस। Sheikh Zayed road बहुत बड़ी है और ये वही रोड है जिसे लेकर आप Dubai से अबू धाबी भी जा सकते हो।
600 meters, keep left to stay on Sheikh Zayed Road, E11.
मतलब ब्यूटीफुल दुबई हमारा is number 1। सो आगे देखते हैं आपको और क्या दिखा सकते हैं आज हम चलते चलते। सो ये आपको नज़र आ रहा होगा टाइम स्क्वायर सेंटर है। सॉरी हम लोग ब्रिज से निकल रहे हैं, आपको मैं दिखाती हूँ। इसमें एक मूवी की शूटिंग हुई थी, बहुत पुरानी बात है, और ये दुबई का काफ़ी पुराना मॉल है, इसका नाम है टाइम स्क्वायर। ये आपको टाइम स्क्वायर सेंटर अभी नज़र आएगा मेरे लेफ्ट हैंड साइड में।
और जहाँ हम जा रहे हैं सामने देखिए कितना ट्रैफिक है, तो मतलब ट्रैफिक आपको मिलेगा ही मिलेगा। अभी हम अलकूज़ की तरफ जा रहे हैं, मेरी वहाँ पे किसी से मीटिंग है। तो देखिए जब यहाँ ट्रैफिक होता है, लेकिन लोग यहाँ पे कोई देखिए आपको हॉर्न की आवाज़ नहीं आएगी। और डिस्टेंस देखिए गाड़ियों के बीच में, ये नहीं है कि एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए हैं, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे डिस्टेंस रखते हैं, कोई हॉर्न नहीं बजाता। और कभी गाड़ी किसी की लग भी जाए ना, अगर किसी के साथ में गाड़ी आपकी लग भी जाती है तो लोग ये नहीं करते कि उतर के लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लोग समझदार हैं, पुलिस की वेट करते हैं, तो पुलिस आके डिसाइड करती है कि किसकी गलती है, क्योंकि सब जगह कैमरे लगे हुए हैं, तो कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगती है जो डिस्टेंस मेंटेन करते हैं, मतलब मुझे मेरी गाड़ी जब मैंने रोकी है तो मुझे नेक्स्ट वाली गाड़ी के पूरे टायर नज़र आ रहे हैं, मतलब इतना डिस्टेंस मेंटेन किया जाता है। और लोग आसानी से मतलब आराम से शांति से मतलब चलाते हैं गाड़ी, ऐसा नहीं है कि लड़ाई झगड़े वाला कोई काम है यहाँ पे, वैसा कोई काम नहीं है। ओए होए होए होए, देखिए हमारे दुबई में गाड़ियां भी एक से एक आपको नज़र आ जाएंगी। बाकी ये जो एरिया है ना, ये है अलकूज़ एरिया। इस एरिया में आपको वर्कशॉप्स नज़र आएंगी, जितना भी लेबर का काम, मतलब कोई भी होलसेलर्स या मतलब गाड़ियों की वर्कशॉप्स, गाड़ियाँ रिपेयरिंग वगैरह हो गई, रेंट ए कार शोरूम्स हो गए, ऑटो सर्विसेज हो गई, आपको वो यहाँ पे अच्छी सर्विसेज यहाँ पे मिलती हैं और मार्केट से सस्ती मिलती है। देखिए राइट में भी ये आपको नज़र आ रही होगी एक वर्कशॉप। हमने तो खैर सीधा जाना है, हम राइट क्यों जा रहे हैं। <laughs> ये जो आपको बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं, यहाँ पे लेबर भी रहती है, तो ये लेबर क्वार्टर्स हैं यहाँ पे, तो लेबर के घर भी हैं यहाँ अलकूज़ में। ये देखो बसेस पार्क की हुई हैं लेबर की, जो लोग जैसे ट्राले चलाते हैं, कोई ट्रक चलाता है, तो उस तरह से यहाँ पे आपको बहुत सारे अकोमोडेशन मिल जाएंगे। ये सारे अकोमोडेशन लेबर के हैं। ये देखिए आगे भी बिल्डिंग्स नज़र आ रही होंगी। ऐसी होती हैं और ये काफ़ी महंगी होती हैं, तो इसलिए अगर कोई आप घूमने आओ यहाँ पे तो बेटर है आप, इसकी आवाज़ पहले मैं कम करती हूँ, तो अगर आप यहाँ घूमने आओ तो कोशिश ये करो कि या आप बस यूज़ करो या आप मेट्रो यूज़ करो, लेकिन टैक्सी बहुत महंगी पड़ती है।
In 600 meters, make a U-turn.
राइट में आप अपने देखो पेंट्स की दुकानें हैं और बहुत सारे ट्रक वगैरह ऐसे पार्क हुए हैं, मतलब इंडस्ट्रियल एरिया है ये। यहाँ पे सीमेंट वगैरह हो गया, कंस्ट्रक्शन मटेरियल हो गया, कंस्ट्रक्शन के व्हीकल्स हो गए, वो सारी चीज़ें यहाँ से जाती हैं दुबई में। और भी एरियाज़ होंगे but this is one of the main areas. देखो बड़े बड़े ट्रक्स हैं और बसेस हैं, टायर्स के शोरूम्स हैं, बहुत कुछ है यहाँ पे।
Turn right onto 10th Street, then turn left.
अभी हमने जाना है राइट, let's go. ये देखो सामने गराज भी है। ट्रांसपोर्ट I think यहाँ से होलसेल जैसे ट्रांसपोर्ट की कंपनीज बोल सकते हैं, बहुत सारे यहाँ पे वेयर हाउसेस हैं कंपनीज के। तो ये सारा एरिया जो है नोन है इन सब चीज़ों के लिए।
Turn left.
अभी हमने यहाँ से लेफ़्ट जाना है, ये अलकूज़ एरिया है। Let's go.
In 600 meters, turn left onto 22nd Street.
ये देखो आप, तो एटलीस्ट आप कह सकते हो कि हम दुबई आए नहीं हैं, लेकिन हमें दुबई के बारे में ममता जी ने सारा बता दिया। तो अगर यहाँ कोई साइकिल भी अंदर चलाता है तो ऐसी जैकेट उसको पहननी पड़ती है जैसी इस भाई साहब ने पहनी हुई है। और बस हमारा डेस्टिनेशन आने वाला है 2 मिनट में और ये वीडियो भी एंड होने वाली है। लेकिन मेरा मन था कि आपको बताती चलूँ, दिखाती चलूँ कि यहाँ क्या क्या है, ताकि आप कह सकते हो कि हमने दुबई घूमा, Sheikh Zayed road देख ली, हमने यहाँ पे अलकूज़ एरिया देख लिया, इंडस्ट्रियल एरिया जो यहाँ का है। तो आप दुबई के बारे में कभी भी खुल के किसी से बात कर सकते हो। ये तरफ नहीं आना।
Turn left, then your destination will be on the left.
तो अभी मैं तो पहुँचने वाली हूँ मेरी डेस्टिनेशन पे, ठीक है जी, लेकिन मैं वही सोच रही हूँ आज मेरी मीटिंग कौन से दुनिया के कोने में है। <laughs> चलो कोई बात नहीं, मीटिंग्स के लिए तो आना ही पड़ता है। और बस मीटिंग के लिए पहुंच रही हूँ, आपको घुमा फिरा दिया आज दुबई, गाड़ी रोकती हूँ फिर आपको बाय करती हूँ। चलो गाइज, मैं पहुंच गई अपने डेस्टिनेशन पे, मेरी है यहाँ ऑफिस में सामने मीटिंग। आज का वीडियो आपको कैसा लगा बताना मत भूलिएगा। मुझे लगा चलो जा तो रही हूँ, ड्राइव तो कर ही रही हूँ, आप सबको दिखाती जाऊँ दुबई। तो चलिए, कौन सी चीज़ आपको दुबई की अच्छी लगती है मुझे कमेंट्स में बताइएगा, और आप दुबई के बारे में क्या जानना चाहते हैं वो भी बताइएगा, तो हम और वीडियोस आपके लिए लेकर आएंगे। Good bye for now, lots of love.